सो फ्रेंड्स आज अब हम देख रहे हैं शासकीय सुशासी स्नातकोत्तर महाविद्यालय छिंदवाड़ा का जो त्रिमासिक एवं अर्धवार्षिक परीक्षा सीसी जो एग्ज़ाम है 2020 2021 के लिए बीए का द्वितीय वर्ष बीए द्वितीय वर्ष के लिए है यह गाइस और यह भूगोल का पेपर है geography का पेपर है। फ़र्स्ट प्रश्न पत्र और सेकंड प्रश्न पत्र, दो प्रश्न पत्र आए हुए हैं, यह दोनों आपको सॉल्व करना है। फ़र्स्ट पेपर है, क्वेश्चन है जलवायु विज्ञान को परिभाषित करते हुए इसकी विषय वस्तु पर प्रकाश डालिए। सेकंड क्वेश्चन है, वायुमंडलीय स्तरों का सचित्र वर्णन कीजिए। तीसरा क्वेश्चन है, वायु दाब की पेटियों का वर्णन कीजिए। और चौथा क्वेश्चन है, महासागरीय नीतल के उच्चावच को समझाइए। पांचवा क्वेश्चन है, महासागरीय जल की लवणता को प्रभावित करने वाले मुख्य कारकों को समझाइए। ये पाँच क्वेश्चन है फ़र्स्ट पेपर में geography के। तो चलिए अब हम देखते हैं इनका answer guys. So friends BA second year geography first paper हम देख रहे हैं। इसका जो फ़र्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु विज्ञान को परिभाषित करते हुए इसकी विषय वस्तु पर प्रकाश डालिए। तो इसका आंसर इस प्रकार से हम देंगे, जलवायु विज्ञान अर्थात क्लाइमेटोलॉजी जो शब्द है यह ग्रीक भाषा का शब्द है। शब्द के दो शब्दों से मिलकर यह बना है, क्लाइमा तथा लोसो लोगोश से मिलकर यह बना है। क्लाइमा का जो शाब्दिक अर्थ होता है झुकाव होता है या ढाल जिसे हम कहते हैं, तथा जबकि लोगोश का जो अर्थ होता है वह वर्णन करना अर्थात क्लाइमेटोलॉजी का जो अर्थ होगा पृथ्वी के ढलाव का अध्ययन करना। जो पृथ्वी के ढलाव का अध्ययन करना है वही क्लाइमेटोलॉजी कहलाता है। सो गाइस जो ऑस्टिन मिल मिलकर के अनुसार जो वैज्ञानिक ऑस्टिन मिलकर हैं, उन्होंने क्लाइमेटोलॉजी को इस प्रकार से परिभाषित किया है जलवायु विज्ञान को। जलवायु विज्ञान मौसम की सामान्य दशाओं की विवेचना करता है। अब हम देखते हैं विषय वस्तु। सो गाइस विषय वस्तु में हम देख रहे हैं किसी किसी स्थान पर किसी विशेष प्रकार की पाई जाने वाली जलवायु वहाँ के प्राणी जगत एवं वनस्पतियों पर उसका प्रभाव अथवा विभिन्न स्थानों पर पाई जाने वाली जो विभिन्न प्रकार की जलवायु आदि अनेक ऐसे ऐसे प्रश्न हैं जिनका उत्तर एवं समाधान जलवायु विज्ञान में ही मिल सकता है। इन इन सभी सब बातों का अध्ययन जलवायु विज्ञान में निम्न दशाओं के अंतर्गत किया जाता है। पहला, भौतिकी जलवायु विज्ञान, दूसरा होता है प्रादेशिक जलवायु विज्ञान और तीसरा है व्यवहारिक जलवायु विज्ञान। सो भौतिकी जलवायु विज्ञान क्या होता है ये हम इसका वर्णन यहाँ पे देखेंगे। तो भौतिकी जलवायु विज्ञान आप हेडिंग डाल के ऐसा इस प्रकार से लिख सकते हैं। जलवायु विज्ञान की इस शाखा के अंतर्गत उन कारणों, उन कारकों, कारणों, सॉरी गाइस, उन कारणों या कारकों भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि खोज की जाती है जो ऊष्मा विनिमय, आर्द्र विनिमय और पवन प्रवाह में पाए जाने वाले स्थानिक एवं सामाजिक परिवर्तनों के लिए उत्तरदायी हैं। इसके लिए जलवायु के विभिन्न तत्वों जैसे सूर्य ताप, तापमान, सूर्य का प्रकाश की अवधि, वायुदाब, आर्द्रता, मेघ, वर्ण वर्षा आदि के प्रक्षेपण द्वारा सहायता मिलती है। भौतिकी जलवायु विज्ञान जलवायु के, के, के इन विभिन्न तत्वों का अध्ययन करता है क्योंकि इन्हीं से जलवायु संबंधित क्रियाओं की विवेचना होती है गाइस तथा जलवायु की प्रादेशिक भिन्नताओं की उत्पत्ति होती है। यह हो गया हमारा भौतिक जलवायु विज्ञान। इसके अंतर्गत आप यहाँ पे ये लिख सकते हैं। अब हम सेकंड पॉइंट देख रहे हैं, प्रादेशिक जलवायु विज्ञान क्या होता है। सो प्रादेशिक जलवायु विज्ञान आप हेडिंग डाल के लिखेंगे। जलवायु विज्ञान की इस शाखा के अंतर्गत जलवायु के विभिन्न तत्वों के प्रादेशिक भिन्नताओं के आधार पर विश्व की जलवायु का वर्गीकरण किया जाता है। इस प्रक्रिया के अंतर्गत जलवायु संबंधित आंकड़ों की का विश्लेषण होता है। यही नहीं कि किसी क्षेत्र अथवा प्रदेश के निवासियों, उनके आवास, उनके कार्य करने की दक्षता, स्वास्थ्य एवं शारीरिक संगठन आदि का, आदि पर पड़ने वाले जो जलवायु के प्रभाव की विवेचना की जाती है। इसमें जलवायु के क्षेत्रीय वितरण की विवेचना करते समय यह स्वाभाविक है कि जलवायु विज्ञान में मापन, मापक संकल्पना का समावेश हो तथा जलवायु प्रदेश के आकार एवं विस्तार की दृष्टि से विश्व को बृहद जलवायु प्रदेशों, जलवायु, मध्य जलवायु प्रदेशों और सूक्ष्म जलवायु प्रदेशों में विभाजित करके उनका विस्तृत जलवायुवीय अध्ययन किया जाता है। यह हो जाएगा हमारा जलवायु का सेकंड पार्ट। अब हम देख रहे हैं थर्ड पार्ट, व्यवहारिक जल व्यवहारिक जलवायु विज्ञान क्या है। सो व्यवहारिक जलवायु विज्ञान की आप हेडिंग डाल के इसके अंतर्गत यह लिखेंगे, जलवायु विज्ञान की इस शाखा का उद्देश्य जलवायु विज्ञान एवं अन्य शाखाओं में के पारस्परिक संबंधों की विवेचना करना है। इसके अंतर्गत इस बात पर विचार किया जाता है कि मनुष्य के सुखमय जीवन के लिए जलवायु संबंधित विज्ञान का अनुप्रयोग किस प्रकार किया जाए। इसके अंतर्गत जलवायु में होने वाले परिवर्तनों तथा जलवायु के विभिन्न घटकों को संशोधित एवं परिमार्जित करके मानवीय क्रियाकलापों के लिए अनुकूल बनाने की समस्याओं पर विचार किया जाता है। यही कारण है कि जलवायु जलवायु शास्त्रियों के प्रयास के कारण जलवायु विज्ञान तथा विज्ञान की अन्य शाखाओं में परस्पर सहयोग बढ़ा है, जैसे कृषि जलवायु विज्ञान, चिकित्सा जलवायु विज्ञान, नागरीय जलवायु विज्ञान एवं जीव विज्ञान आदि। तो यहाँ हमारा जो है क्वेश्चन था सो गाइस, यहाँ हमारा क्वेश्चन था जलवायु विज्ञान की परिभाषा को परिभाषित करते हुए इसकी विषय वस्तु पर प्रकाश डालिए। तो हमने इसे जलवायु विज्ञान को परिभाषित कर चुका है और इसके तीनों पार्ट जो हैं, भौतिक जलवायु विज्ञान क्या है, प्रादेशिक जलवायु विज्ञान क्या है और व्यवहारिक जलवायु विज्ञान क्या है, इसे एक्सप्लेन कर दिया है। आई होप इतना सफिशियंट है। सो फ्रेंड्स, अब हम सेकंड क्वेश्चन देख रहे हैं, जलवायु पर वायुमंडल परतों का सचित्र वर्णन कीजिए। यह हमारा सेकंड क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हम इस प्रकार से देंगे। वायुमंडल के बारे में हमें बताना है, यहाँ पे आप चित्र भी बनाएँगे। सो भौतिक संरचना की दृष्टि से वायुमंडल विभिन्न गैसों का सम्मिश्रण मात्र है, किंतु विज्ञान की नवीनतम खोजों के एवं आधुनिक धारणाओं के अनुसार वायुमंडल में वायु की अनेक परतें हैं। वायुमंडल की ये परतें वायु के तापमान और दाब पर आधारित हैं। वायुमंडल को निम्न छह परतों में विभक्त किया गया है। पहला है परिवर्तन या क्षोभ मंडल, सेकंड है मध्य स्तरीय मंडल, तीसरा है समताप मंडल, चौथा है ओजोन मंडल, पांचवा है आयन मंडल और छठवां है आयतन मंडल। सो गाइस, यह है पांच मंडल। अब इसका आप वर्णन कर सकते हैं। यहाँ पे परिवर्तन मंडल क्या है, तो यह वायुमंडल का सबसे नीचे का भाग है। पृथ्वी के धरातल में इसकी औसत ऊंचाई 12 किलोमीटर है। ध्रुवों की और अपेक्षा अपेक्षा जो विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई अधिक है। विषुवत रेखा पर यह 16 किलोमीटर ऊंचा है, परंतु ध्रुवों पर इसकी ऊंचाई 8 किलोमीटर है। वायुमंडल के इसी भाग में हम रहते हैं, इसलिए यह अध्ययन के लिए हमारे लिए महत्वपूर्ण है। वायुमंडल की अधिकांश स्थूलता इसी भाग में है। ये जल वाष्प, धूलकण और भारी गैसें इसी भाग में अधिक पाई जाती हैं। परिवर्तन मंडल में ऊपरी सीमा जो है पर वायुदाब भी धरातल की अपेक्षा वन अपॉन फोर रहता है। वायुमंडल के इस भाग में वायु कभी शांत नहीं रहती है। अब हम सेकंड को देखते हैं मध्यमंडल। सो मध्यमंडल को में आप लिखेंगे मध्यमंडल वायुमंडल का वह भाग है जहाँ परिवर्तन मंडल की पेटी समाप्त होती है और समतल मंडल की नई पेटी प्रारंभ होती है। अतः वायुमंडल के इस भाग में परिवर्तन मंडल और समताप मंडल दोनों के गुण विद्यमान हैं। वायुमंडल के इस भाग में को चौड़ाई लग, इस भाग की जो चौड़ाई होती है वह लगभग 1.5 किलोमीटर होती है। इस भाग में परिवर्तन मंडल की हवाएँ व सह संवाहिनी धाराएँ चल चलना बंद हो जाती हैं। इस पेटी के बाद समताप मंडल की जो पेटी है वह प्रारंभ होती है और मध्य मंडल के बाद जो होता है समताप मंडल स्टार्ट होता है गाइस।
सो गाइस यह क्वेश्चन जो है बहुत इजी है। समताप मंडल, ओजोन मंडल, आयन मंडल और आयतन जो मंडल हैं, यह चार जो मंडल हैं वह आप स्वयं लिख सकते हैं। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। सो फ्रेंड्स हमें पाँच क्वेश्चंस दिए हुए थे जिसमें से हमें कोई भी तीन क्वेश्चंस करने थे। तो जो थर्ड क्वेश्चन है हम पाँचवें नंबर का है जो थर्ड नंबर में कर रहे हैं। सो महासागरीय जल की लवणता को प्रभावित करने वाले मुख्य कारकों को समझाइए। यह है क्वेश्चन। इसका आंसर इस प्रकार से करेंगे। समुद्र का जल सदैव खारा हो, होता है, परंतु खारे पानी की मात्रा सदैव समान नहीं होती है। भिन्न भिन्न समुद्रों में जल की लवणता भिन्न भिन्न होती है। लवणता की भिन्नता के निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। तो आप यहाँ लवणता के कारण बता देंगे। स्वच्छ जल की आपूर्ति, लवणता के कारण क्या होता है? स्वच्छ जल की आपूर्ति होती है। समुद्र जल में जो हिमशिलाओं के पिघल पिघलने, वर्षा अथवा नदियों द्वारा जल के उड़ने उड़ने उड़ेले जाने से जो स्वच्छ जल है उसकी आपूर्ति होती है। सेकेंड पॉइंट हम देखेंगे। इसी पॉइंट में थोड़ा और आप लिख सकते हैं, समुद्र जल की लवणता पर इस स्वच्छ जल की आपूर्ति का बड़ा प्रभाव हो, होता है। जिन जिस समुद्र की में स्वच्छ जल की आपूर्ति जितनी अधिक होती है वहाँ लवणता उतनी ही कम होती है। विषुवत रेखीय प्रदेशों में अधिक वर्षा होने के कारण बड़ी बड़ी नदियों द्वारा मुहानों के निकट बड़ी मात्रा में स्वच्छ जल की आपूर्ति होने के कारण होने से जो लवणता है वह कम रह जाती है। इतना पॉइंट लिखना सफिशिएंट है। अब हम सेकंड पॉइंट डालते हैं, सेकंड कारण डालते हैं, बाष्पीकरण की मात्रा और उसकी गति भी इसे प्रभावित करती है। सो सेकंड पॉइंट में आप यह हेडिंग डाल देंगे। इसके अंतर्गत आप लिखेंगे समुद्र जल की लवणता का वाष्पीकरण की क्रिया में से गहरा संबंध है। जल का वाष्पीकरण तापमान, मेघाच्छादन, वायु की शुद्धता शुद्धता और उसकी गति पर निर्भर निर्भर रहता है। जिन समुद्र भागों में तापमान ऊंचा, आकाश स्वच्छ और वायु शुष्क ताप तथा तीव्र गति से चलता है, वहाँ वाष्पीकरण की क्रिया अधिक होती है, जिससे वहाँ सा वहाँ सागरीय लवणता की मात्रा में वृद्धि हो जाती है। आयन वृत्तीय क्षेत्रों में अधिक लवणता का यही कारण है गाइस। सो यह हमारे सेकंड पॉइंट कंप्लीट हो गया है। अब हम थर्ड पॉइंट डाल लेते हैं, पवन। पवन के अंतर्गत हम लिखेंगे गर्म तथा शुष्क पवनों के कारण वाष्पीकरण अधिक होता है। उष्ण उष्ण वायुदाब की पेटियाँ एवं स्थायी प्रति चक्रवातों के क्षेत्र में सदैव गर्म और शुष्क पवनें ऊपर से उड़ती हैं, अतः इन क्षेत्रों में बाष्पीकरण अधिक होता है जो लवणता में वृद्धि कर देता है। कर्क रेखा और मकर रेखाओं के निकटवर्ती भागों में गर्म और शुष्क संगमा संगमार्गी पवनें समुद्र जल की को जो पश्चिम की समुद्र जल की पश्चिम की ओर महाद्वीप महाद्वीपों के पूर्वी तटों पर बहती बहा ले जाती हैं, जहाँ उसके फलस्वरूप लवणता बढ़ जाती है। इसके विपरीत महाद्वीपों के पूर्वी तट पर जहाँ से संमार्गी पवनें चलती हैं, वहाँ तटीय भागों के जल को दूर बहा ले जाती हैं, जिसके जिसके कारण वहाँ नीचे का कम खारा जल ऊपर आ जाता है और वहाँ जल का खारापन कम हो जाता है। सो यह इसे प्रभावित करती हैं पवनें इस प्रकार से। अब हम देख लेते हैं लास्ट पॉइंट। सो गाइस, अब हम देख रहे हैं लास्ट पॉइंट, सागरीय जल में गति। समुद्रों में जल की गति के कारण भी लवणता बढ़ती रहती है। समुद्र जल में गति होने पर जल एक स्थान से दूसरे स्थान पर चला जाता है। समुद्र जल में गति मुख्यतः धाराओं, ज्वारीय लहरों और संवहन धाराओं द्वारा होता है। अब हम सेकंड पॉइंट देखते हैं, सागरीय जल में गति। सागरीय जल में गति भी इसे प्रभावित करती है, जो समुद्रों में जल की गति के कारण भी लवणता बदलती रहती है। समुद्र जल में गति होने पर जल एक स्थान से दूसरे स्थान पर चला जाता है। समुद्र जल में गति मुख्यतः धाराओं, ज्वारीय लहरों और संवाहिनी धाराओं द्वारा होता है। धाराएँ समुद्र जल की लवणता को घटाने बढ़ाने में बड़ा योग योग देती हैं। दक्षिण अंश अंध सागर में कई गर्म धाराएँ उष्ण तथा खारा जल बड़ी मात्रा में उत्तरी उत्तरी अंध महासागर में पहुंचाती है, जिससे उत्तरी अंध अंध महासागर में लवणता बढ़ जाती है। यह चौंतीस परसेंट से छत्तीस परसेंट तक होती हैं। इस प्रकार ज्वारी लहरें भी समुद्र जल के उत्थान या अपवाह तथा लवणता में अंतर उत्पन्न करने में सहायक होती है। संवाहिनी धाराएँ द्वारा महासागरों में कहीं जल का अभिसरण और कहीं अपसरण होता है। यही यह क्रिया समुद्रों में सर्वत्र होती होती रहती है। समुद्रों में विभिन्न ताप वाले जल का पर्याय मिश्रण होता है और लवणता में बहुत कम अंतर होता है, किंतु सर्वत्र ऐसा नहीं होता है। इसीलिए समुद्र की जल की लवणता में बहुत अंतर मिलता है। अब हम लास्ट पॉइंट देख रहे हैं, मौसमी परिवर्तन। पृथ्वी के विभिन्न भागों में सूर्य द्वारा तापमान की प्राप्ति भिन्न भिन्न होती है। मौसम के परिवर्तन में एक ही अक्षांश अक्षांश शीतल शीतकाल में ठंडा और ग्रीष्म काल में उष्ण होता है। गर्मी में उष्णता की अधिकता से बाष्पीकरण अधिक होता है, जबकि शीतलता में तापमान में कमी से बाष्पीकरण कम होता है। फलस्वरूप एक ही अक्षांश पर समुद्र की लवणता ग्रीष्म में अधिक और शीतल शीतकाल में जो है कम रहती है। सो यहाँ इस पॉइंट में हम लिख देंगे। सो इस प्रकार से जो है यह मौसमी दशाओं को प्रभावित करती हैं। सो गाइस यहाँ है हमारे पांच जो क्वेश्चन थे, जिसमें से हमें तीन क्वेश्चन करना था। जो हमने लास्ट क्वेश्चन अभी देखा, महासागरीय जल की लवणता को प्रभावित करने वाले मुख्य कारक कौन है? तो हमने यहाँ लवणता को भी परिभाषित कर दिया है और इसको प्रभावित करने वाले कारक भी। I hope guys this video is really helpful for you, और आप ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स में इसे शेयर करें ताकि वह भी नोट डाउन कर पाएँ, लिख पाएँ। यह वीडियो मैं आपकी हेल्प के लिए बना रहा हूँ, आप भी शेयर करें ताकि मेरी भी हेल्प हो जाए। अब हम देख रहे हैं सेकंड प्रश्न पत्र गाइस। सेकंड प्रश्न पत्र में निम्न पांच क्वेश्चंस इसमें भी आए हैं। निम्न में से किन्हीं तीन प्रश्नों को उत्तर हमें यहाँ पे देना है। पांच क्वेश्चंस में से आर्थिक फ़र्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक भूगोल के अर्थ का अर्थ हमें बताना है, परिभाषा एवं विषय क्षेत्र का वर्णन हमें करना है यहाँ पे। सेकंड क्वेश्चन है, गेहूं अथवा चावल की कृषि के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियां क्या है, वर्णन कीजिए। थर्ड क्वेश्चन है, विश्व में लौह अयस्क के भंडारण, वितरण एवं उत्पादन का वर्णन कीजिए। और फोर्थ क्वेश्चन है, उद्योगों की स्थानीकरण को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना कीजिए। फिफ्थ क्वेश्चन है, जैव एवं अजैव रसायन आधारित उद्योग कौन कौन से हैं। सो इसमें से हमें तीन क्वेश्चंस करने हैं। चलिए गाइस तीन क्वेश्चंस करते हैं। सो फ्रेंड्स हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कर रहे हैं, आर्थिक भूगोल का अर्थ, परिभाषा एवं विषय क्षेत्र का वर्णन कीजिए। यह हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है। और गाइस अगर मैं फास्ट बोल रहा हूं तो आप वीडियो पॉज करके इसे नोट डाउन कर सकते हैं और आप थोड़ी जो वीडियो क्वालिटी है उसे इन्हेंस कर लीजिएगा ताकि आपको क्लियरली विजिबल हो। सो गाइस यहाँ पे आर्थिक भूगोल मानव, हम यहाँ पे आंसर इस प्रकार से करेंगे। आर्थिक भूगोल मानव भूगोल की एक महत्वपूर्ण शाखा है। इस शाखा के अंतर्गत मनुष्य के आर्थिक क्रियाकलापों तथा आर्थिक विकास के स्तरों का अध्ययन किया जाता है। आर्थिक भूगोल की परिभाषा इस प्रकार से हम देंगे यहाँ पे स्टोक्स के अनुसार आर्थिक भूगोल में विश्व के सभी भागों की उन विशेषताओं का वैज्ञानिक विवेचन किया जाता है जिसका जिनका वस्तुओं के उत्पादन पर प्रत्यक्ष प्रभाव पड़ता है। सो आप आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र हेडिंग डालेंगे और इसके अंतर्गत यह सब कुछ लिखेंगे। आर्थिक भूगोल के अंतर्गत मानव की आर्थिक क्रियाओं पर उसके भरण पोषण, भोजन, वस्त्र, निवास स्थान, तथा विलासिताओं की आवश्यकता पूर्ति से संबंधित तथ्यों का अध्ययन किया जाता है। आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र अति विस्तृत है। मानव के आर्थिक कार्यों तथा उन पर प्रभाव डालने वाली सभी प्राकृतिक एवं सांस्कृतिक परिस्थितियों का अध्ययन इसके अंतर्गत किया जाता है। इस प्रकार वस्तुओं के उत्पादन, वितरण एवं उपभोग के सभी कार्य आर्थिक भूगोल के विषय हैं। मानव अपनी भौगोलिक भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु भिन्न भिन्न जीविकोपार्जन के साधन जैसे लकड़ी काटना, मछली पकड़ना, शिकार करना, कृषि करना, भोज्य पदार्थों को एकत्रित करना, खाना खोजना, उद्योग धंधे चलाना, व्यापार करना और विभिन्न सेवाओं में नौकरी करना आदि में संलग्न रहता है। इसके अंतर्गत आर्थिक प्रयत्नों पर मृदा, आर्थिक प्रयत्नों पर मृदा, भू संरचना, जलवायु, खनिज संसाधन, भौगोलिक स्थिति, परिवहन की सुविधा, जनसंख्या घनत्व आदि का वातावरण के विभिन्न अंगों का प्रभाव पड़ का प्रभाव पड़ता है। आर्थिक भूगोल भूगोल वेत्ता का मुख्य उद्देश्य मानव प्रयत्नों पर पड़ने वाले वातावरणीय प्रभाव का अध्ययन करना है, आकलन एवं विश्लेषण करना है। अतः आर्थिक भूगोल का विषय क्षेत्र उतना ही व्यापक है जितना मानव की आर्थिक क्रियाओं का विस्तार। आई होप आप इस टॉपिक के अंतर्गत ये लिख लेंगे। मैंने बहुत ही अगर फास्ट बोल दिया होगा तो आप वीडियो पॉज करके जो क्वालिटी है उसे इन्हेंस कर लेना। मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ और आप नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि मैं अगर क्वेश्चन एक्सप्लेन करते रहा तो काफ़ी ज़्यादा टाइम हो जाएगा गाइस। अब हम देखते हैं डॉक्टर कौशिक के अनुसार आर्थिक भूगोल के अध्ययन के क्षेत्र की तीन भाग उन्होंने बताए हैं डॉक्टर कौशिक ने। प्राकृतिक संसाधनों का मूल्यांकन तथा मानवीकरण, मानवीय संसाधनों का मान मात्रा मात्राकरण एवं संभावनाओं का अध्ययन, आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन, यह तीन पार्ट हैं। प्राकृतिक संसाधन आप हेडिंग डालेंगे यहाँ पे। इसके अंतर्गत क्षेत्र या देश की स्थिति, जलवायु में सूर्य से मिलने वाली शक्ति एवं उसका संसाधन के रूप में प्रयोग, संस, जो संसाधन मृदा या मिट्टी, जलीय संसाधन, खनिज एवं शक्ति संसाधन, वनस्पति संसाधन, पशु संसाधन, इस जो ये जो प्रकृति के द्वारा जो प्राप्त होने वाले संसाधन है वह इसके एग्जाम्पल में आ जाएँगे। अब हम देखते हैं मानवीय संसाधन कौन कौन से हैं। तो मानवीय संसाधन के अंतर्गत प्रदेश या देश की जनसंख्या, उसकी संघ सघनताएं, जनसांख्यिकी विशेषताएँ, क्षमताएँ, नए नगर नर नारीय अनुपात, वायु वर्ग, आयु वर्ग सॉरी आयु वर्ग, जन जनता की शिक्षा, टेली।
टेक्नोलॉजी की प्रगति, ग्रामीण एवं नगरों का अनुमापन, सामाजिक संगठन, जीवन यापन स्तर आदि शामिल होते हैं। यह मानवीय संसाधन में आ जाएँगे गाइस। आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन में हम हेडिंग इस प्रकार से हेडिंग डालेंगे और इसके अंतर्गत लिखेंगे। इसके अंतर्गत आर्थिक क्रियाओं का क्षेत्र एवं स्थानीय वितरण, आर्थिक क्रियाओं की अव अवस्थिति, आर्थिक क्रियाओं की विशेषताएँ, आर्थिक क्रियाओं का वर्गीकरण, आर्थिक क्रियाओं का अन्य घटनाओं से संबंध, आर्थिक क्रियाओं के सांस्कृतिक पक्ष, आर्थिक भूदृश्य की संकल्पना, आर्थिक उन्नति का स्तर, आर्थिक संगठन, प्रादेशिक आर्थिक विकास का स्तर, आर्थिक विकास योजना एवं संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग इसके अंतर्गत आता है। सो गाइस, यह हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। सो गाइस, जो हमारा क्वेश्चन था आर्थिक भूगोल का अर्थ, तो हमने बता दिया है, परिभाषा भी बता दी, विषय क्षेत्र का वर्णन भी हमने यहाँ पे कर दिया है। तो यहाँ जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वह पूर्ण रूप से कंप्लीट होता है। अब हम यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन कर रहे हैं, गेहूँ अथवा चावल की कृषि के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियाँ क्या है और वर्णन करना है यहाँ पे। सो हम वर्णन करेंगे। सो गाइस, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोस मैं अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि वह भी इसकी हेल्प ले पाएँ। सो हम सेकंड क्वेश्चन कर रहे हैं, गेहूं अथवा चावल की कृषि के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियाँ क्या हैं, वर्णन करना है हमें। सो हम हेडिंग डाल देंगे गेहूँ की कृषि के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियाँ, फिर उसके बाद हम देखेंगे चावल। सो गेहूँ की अनुकूल परिस्थितियाँ हम यहाँ पे देखेंगे। गेहूँ यद्यपि एक शीतोष्ण कटिबंधीय फसल है, इसकी उपज के लिए निम्न भौगोलिक दशाओं की आवश्यकता होती है। तापक्रम इसके लिए क्या होना चाहिए, तो गेहूं की खेती के लिए 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 25 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य तापमान होना चाहिए। गेहूं को को जो बोते समय प्रारंभिक अवस्था में 10 सेंटीमीटर से 15 सेंटीमीटर तथा पकते समय इसे 20 सेंटीमीटर से 25 सेंटीमीटर तक तापमान चाहिए। 110 दिन का पाला रहित मौसम गेहूं की फसलें के लिए अच्छा होता है। गेहूं बहुत कम तापमान गेहूं के लिए हानिकारक होता है। गेहूं बोते समय नम और तर मिट्टी होनी चाहिए। गेहूं पकते समय गर्म शुष्क मेघ रहित आकाश होना चाहिए। दाना पकने से पूर्व थोड़ी वर्षा आवश्यक है। भूमध्य सागरीय जलवायु का हल्का शीतल शीतकाल एवं उष्ण शुष्क ग्रीष्मकाल गेहूं की उपज के लिए आदर्श जलवायु क्षेत्र हैं। अब आप यहाँ पे हेडिंग डाल देंगे वर्षा। वर्षा किस प्रकार से गेहूं के लिए कितनी वर्षा होनी चाहिए, तो गेहूं के लिए 50 सेंटीमीटर से 75 सेंटीमीटर वर्षा होनी चाहिए, पर्याप्त होती है। आर्थिक अधिक जल अगर इसमें होता है, अधिक जल इसके लिए हानिकारक है। कम वर्षा वाले क्षेत्र में सिंचाई की आवश्यकता होती है। पकने के से कुछ समय पूर्व वर्षा लाभदायक होती है। अब हम सेकंड हेडिंग डालेंगे धरातल कि इसे किस तरह की ज़मीन चाहिए, धरातल किस तरह का चाहिए। सो गेहूँ की खेती के लिए धरातल साधारणतः अच्छी तरह से तैयार की गई समतल या अत्यंत साधारण साधारण ढालू भूमि उपयुक्त होती है, जिसमें सुप्रवाह के अतिरिक्त हलों या संयंत्रों से जुताई, कटाई आदि आसानी से की जा सके। अब हम देख रहे हैं आर्थिक कारक। आज के वैज्ञानिक युग में गेहूँ की खेती के लिए ट्रैक्टरों, कंबाइन मशीनों, हार हार्वेस्टर तथा ट्रकों की आवश्यकता पड़ती है। उत्तम बीज तथा सुगम परिवहन साधन भी आवश्यक हैं। गेहूँ की की कृषि के प्रदेश में अधिक मुद्रादायिनी फसल के उत्पन्न करने की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। इसी कारण गेहूँ की खेत बड़े नगर से दूर होते हैं, क्योंकि नगरों के समीप सब्जियों में से अधिक मुद्रा अर्जित हो जाती है। सो आप यहाँ पे यह लिखेंगे, इस कारण जो है गेहूँ की फसल प्रभावित होती है। सो गाइस, अब हम देख लेते हैं चावल के कृषि के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियाँ क्या हैं और क्या किस प्रकार से वह प्रभावित होती हैं। सो, यहाँ पे भी हम तापमान हेडिंग डालेंगे, वर्षा, धरातल और आर्थिक कारक में किस प्रकार से वह परिवर्तन और किस प्रकार से परिवर्तन उसमें गड़बड़ी आती है, कितना उसे रिक्वायरमेंट है, यहाँ हम यहाँ पे सब लिखेंगे। सो, आप यहाँ पे चावल की की कृषि हेडिंग डालेंगे, चावल की कृषि के लिए अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियाँ। आप डालेंगे तापक्रम हेडिंग। चावल एक उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय पौधा है। इसको बोते समय 20 से बढ़ते समय देखो 20 सेंटीमीटर की आवश्यकता होती है और बढ़ते समय 23 सेंटीमीटर से की आवश्यकता होती है तथा पकते समय 26 सेंटीमीटर की आवश्यकता होती है चावल को। 19 सेंटीमीटर डिग्री सेंटीग्रेड का जो है से कम तापमान वाले क्षेत्रों में चावल की खेती नहीं होती है। सो गाइस, अब हम देखते हैं लास्ट पॉइंट आर्थिक कारक। तो आज के वैज्ञानिक युग में गेहूँ की खेती के लिए ट्रैक्टरों, कंबाइन मशीनों, हार्वेस्टर तथा ट्रकों की आवश्यकता पड़ती है। उत्तम बीज तथा सुगम परिवहन साधन की आवश्यकता आवश्यक है। गेहूँ की कृषि के प्रदेश में अधिक मुद्रा मुद्रादायिनी फसल के उत्पादन करने की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। इसी कारण गेहूँ के खेत बड़े नगर से दूर होते हैं, क्योंकि नगरों के समीप सब्जियों से अधिक मुद्रा अर्जित हो जाती है। यहाँ हम लिख देंगे गाइस आर्थिक कारक में। सो यहाँ पे हमारी गेहूँ की फसल में जो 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 चीज़ों की आवश्यकता होती है, जो जो रिक्वायरमेंट है, किस प्रकार से वह प्रभावित होती है, यहाँ हमने लिख चुका है। अब हम देखेंगे चावल की फसल। तो इस चावल की कृषि के आप हेडिंग डालेंगे चावल की कृषि के लिए उपयुक्त अनुकूल भौतिक परिस्थितियाँ। आप फर्स्ट हेडिंग डालेंगे तापक्रम। चावल एक उष्ण एवं उपोष्ण कटिबंधीय पौधा है। इसको बोते समय 25 डिग्री सेंटीग्रेड की आवश्यकता पड़ती है और बढ़ते समय जब यह बड़ा होता है 23 डिग्री सेंटीग्रेड की आवश्यकता पड़ती है तापमान में, और जब यह पकता है तब इसे 26 डिग्री सेंटीग्रेड के तापमान की आवश्यकता होती है। 19 डिग्री सेंटीग्रेड से कम तापमान वाले क्षेत्रों में जो है चावल की खेती नहीं होती। यह है चाम, तापमान चावल के लिए रिक्वायरमेंट। यहाँ लिखेंगे तापमान का वार्षिक औसत 23 डिग्री सेंटीग्रेड से 36 डिग्री सेंटीग्रेड के मध्य उपयुक्त होता है। मुक्त आकाश, मंद वायु एवं पर्याप्त आर्द्रता इसके लिए उपयुक्त होती है। अब वर्षा हम यहाँ पे देखेंगे तो वर्षा हेडिंग डालेंगे आप। चावल की खेती के लिए पर्याप्त मात्रा में जल की आवश्यकता होती है क्योंकि चावल का पौधा आरंभ से के कम से कम सत्तर दिन तक जल में डूबा रहता है होना चाहिए। साधारणतः चावल की खेती डेढ़ सौ सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले भागों में होती है। यद्यपि इससे कम वर्षा वाले भागों में भी चावल की खेती हो सकती है, परंतु वहाँ सिंचाई की आवश्यकता होती है। जल की उपलब्धता के कारण चावल की खेती डेल्टाई भागों में हो जाती है। सो यहाँ आप वर्षा में लिख देंगे। अब हम देखते हैं मिट्टी। मिट्टी में चावल की खेती के लिए समतल भूमध्य भूमि होनी चाहिए जिससे सिंचाई अच्छी तरह हो सके और खेतों में जल पर्याप्त मात्रा में भरा हो। चावल की खेती के लिए नदी द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी सर्वोत्तम हो, होती है क्योंकि ऐसी मिट्टी पर्याय प्राय कम जल सोखने सोखने वाली चीका मिट्टी की तरह के ऊपर होती है। यही कारण है कि नदियों के डेल्टाई प्रदेशों प्रदेश इसकी खेती के लिए उपयुक्त क्षेत्र हैं। चावल मिट्टी की उर्वरक शक्ति को नष्ट कर देता है, अतः इसकी खेती में खाद की कमी भी आवश्यक होती है। अब हम देख लेते हैं श्रम किस प्रकार से जरूरी कि किस प्रकार से श्रम की आवश्यकता पड़ती है। तो श्रम हेडिंग डाल देंगे आप। चावल को बोने, निंदाने, सिंचाई करने, काटने आदि के लिए पर्याप्त मात्रा में श्रमिकों की आवश्यकता होती है। यही कारण है कि आर्थिक अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्रों में इसकी उपज अच्छे और सस्ती हो जाती है। आज विश्व विकासशील देशों में इसकी खेती मशीनों द्वारा होती है गाइस। सो यहाँ हमारा चावल की खेती भी कंप्लीट हो गया है। सो हमारा क्वेश्चन जो है कंप्लीट होता है।
सो गाइज अब हम थर्ड क्वेश्चन देख रहे हैं। हमारे दो क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं सेकंड पेपर के भी। जो थर्ड क्वेश्चन आप देखें, हम देख रहे हैं, विश्व में लोहा अयस्क के भंडारण, वितरण एवं उत्पादन का वर्णन कीजिए। सो वर्णन यहाँ पे हम लिख देंगे, विश्व में लोहा अयस्क के भंडारण, वितरण एवं उत्पादन, आप हेडिंग डाल देंगे। आप इसमें लिखेंगे, यह धातु लगभग सर्वत्र मिलती है। 50 से 75 परसेंट लोहांश के खनिज का भंडारण 128 अरब मीटर मीटरी टन मीट्रिक टन अनुमानित है। विश्व का निन्यानवे परसेंट लोहा अयस्क उत्तर अटलांटिक महासागर के तटवर्ती प्रदेश देशों से प्राप्त होता है। देश के 45 देशों में लोहा अयस्क का उत्पादन होता है। विश्व के, सॉरी गाइस, आप वहाँ पे विश्व के लगा सकते हैं। विश्व के 45 देशों में लोहा अयस्क का उत्पादन होता है। प्रमुख उत्पादक देश जैसे रूस, चीन, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, संयुक्त राज्य अमेरिका। इसका विस्तार मशीन मिशिगन राज्य में है। मिशिगन झील पर शिकागो, गिरी, मिली, मिलवाकी औद्योगिक नगरों में लोहा अयस्क भेजा जाता है। अब यहाँ पे मिन मिनोमिनी श्रेणी आप यहाँ पे लिख सकते हैं, गो गोजेविक श्रेणी आप यहाँ पे लिख सकते हैं, क्यूना श्रेणी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब फिर यहाँ पे आप बता सकते हैं दक्षिण अपलेशियन क्षेत्र कौन से हैं, उत्तर पूर्वी क्षेत्र कौन से हैं और पश्चिमी क्षेत्र कौन से हैं। सो गाइस आप यहाँ पे या तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर वीडियो पॉज करके आप यहाँ पे नोट डाउन कर सकते हैं। तरह आप एशिया महाद्वीप, चीन, चीन में लोहा के प्रमुख भंडारण और उत, उत्खनन क्षेत्र में अन्य भारत में आप देख सकते हैं और अन्य देश जैसे ऑस्ट्रेलिया में आप देख सकते हैं। आप यहाँ पे वीडियो पॉज करके इसे देख सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। आप यहाँ ब्राज़ील, लाइबेरिया, वेनेजुएला का भी यहाँ पे वर्णन कर सकते हैं और इस प्रकार से आप हेडिंग बनाइएगा, विश्व के प्रमुख देश में लोहा अयस्क उत्खनन 2018 की यह लिस्ट है और इस प्रकार से आप चार्ट प्लॉट करके इन्हें व्यक्त कर सकते हैं। I hope guys this video is really helpful for you. Thank you for watching my whole video and always share with your friend.